टिवाना रेडी दे सतकारस रोते वाज फिर सांज पॉने तो अड़ीक फरांसी सी कहानी नाल तेंदूए दे नाल लिवपाट दे नाल और नौरो दा बालजाक दे एक कहानी है और बात कीता पजनवीर सिंग हो रहा ने फरांस ते मिसर दा जुद चल रहा सी मिसर दे सैनका ने फरांस दा एक सैनक बंदी बना लिया ते ओ नील लाती दे चरने तो दूर उसनों रेगस्तान दे विच लेगे फरांस दे विच नील दे रिया बड़ा मशूर है फरांसी सैनक दे हत उनने कास के बने हो सांज ते उनानों तसली सी मिसर दे सैन कानू के फरांसी सी पाज नी सकदा उनाने खाना खादा ते मिसर दे सैन के बेफिकर होगे सौंगे फरांसी सैन के दियां खाज नीद नहीं सी उसने देखा के जब सारे मिसरी फौजी सुते पाएने ते उसने दंदा नाड़ थोड़ी दूर पया एक खंजर चुकिया उसने अपने खंजर नो अपने गोड़ें दे विच कार रख लै ते हाथ दी रसी वाड़ देती उनसने एक बंदूग चुकी, एक खंजर चुकया ते कोजी कारतू उसने खान ले, कोजी खजी उरा ते जौवां दे दाने चुकले खंजर उसने लाकनाड बन ले आते, ओ कोड़े ते सुवार होगे तुर पया साथियां तक पहुंचन दी शेती दे विच उसने कोड़े नू बहुत पजाया पर कोड़ा पहल नहीं थक्या हो ऐसी, तेज दौड़ नाड़ उसने कोड़े दे सुरीर ने जवाज़ ता ते उड़े पया थोड़े देर पिछों कोड़ा मर गया फिर भी इस मिसर दे फौजीयां कोड़ों पजे सैनक ने हिम्मत नी शड़ी ओर एकस्तान दे विच पैदल ही पैदल तुरदा गया रात पह गई श्रीर दे तुरन दी ताकत ना रही से योग नाड़ उकटला आंदी चोटी ते पहुंच गया जिते खजूर दे कई रुकसन ओ बहुत थक्या हो ऐसी इसलिए चटान दे लमा पैगया शेती ही नीद आगी जदो स्वेरे उस ती अक खुली उसने चारे पसे नजर दढ़ाई दूर तक रेत ही रेत जो जो दिन वद दा गया गरमी पे अंकर हुंदी गी नराश सैनक खजूर दे रुखना लिप्ट गया थे बैके रोण लगा किस बियवांच मेरी मौत तैया हो कदे समानवाल वेखदा थे कदे मिलना तक फैली रेत रेगस्तान वाल उस ते दमाग वेच पैरस थे फ्रांस थे होर शेरां दी तस्वीर को मरेशी अपने मित्तर प्यारे चेते आरे सन पर तापदी दपैर दे विच वो अपने देश वारे ज़ादा देर सोज ना सके ओठे ते चटान दे दूजे पासे नो तरपया ओठे पांचन दे उस ती खुशी दे टिकाना ना रहा ते चटान दे विच उसनो एक गुफा नजर आई ते गुफा दे समने खजूर दा रुख जस्ते बहुत सारी खजूरां लगी हैं सन खजूरां दे रुख नो देख के उस फरांसी सेनक दे मांच फिर जिओन दे इच्छा परवल होटी उसने सोचा के जदों तक मिसर दे लो के तो नहीं लंग दे तदों तक ओखजूरां खा के चसमे दा पाने पी के जिओन दा रह सकता है कोके ताक्तवर दे कफाला हैं खजूर उसना मनोबल इसलिए विच्चा सी के नपोलियन भी मिसर विच सी उसनो आज सी के फरांसी सी मिसर नो जट लेनगे पर वेख दा फिकर शाड़ी के उसने खजूरां तोड़ी हैं ते खान लग गया उसने मांच ख्याल आया के रेकस्तानी पशू इस चस्च में ते पानी पीन जरूर आँदे होनगे ते उसनो गोफा दे द्वार नो उसने सरख्यत बनाऊन दते आनाया ते उसने खजूर दा एक रोख वड़े के उस दे तने नो गोफा दे मूँ ते लादेता कि होन गोफा बारों कोई जानवर नहीं आ सकेगा वो गोफा दे अंदर वड़के सौंग गया अद्धी रादे क्रीब एक जोरदार वाजनल उसनी नीद खुली उस जाड दे विच वो एक पेंकर वाजनल थर थर कंबन लगा बार कोप हने रासी हनेरे दे विच उसने दो पीडियां चमक दियां अक्खां वेखियां क्योंके जानवरा नी अक्खां कोटे आं दियां पेडियां दियां अक्सर रात नो चमक दियां ने लाइट डांदी तरह ते अक्खा हनेरे विच देखन जोग जदो होई या तो उसने देख्या कि उसने पैरां तो कुछ दूरी ते के जानवर लेटेया होया डार नाल उसने रॉंग टे खड़े हो गया और समझ गया कि ओ गोफा किसे पशू दिया जानद शुपन वड़ा सी ते रॉशनी होन गोफा तक का रही सी सैनक ने देख्या कि एक तेंदूवा राम नलस होता हुए उसने एक पाली अखा खोली हैं तेंदूवा ने उसनी अखा चम कियां ते सैनक वाल उसने वेख्या ते फिर सौंग गया सैनक दे मंच हजारां विचारा है सन एक वारी उसने सोच चा को तेंदुए नो गुली मार दवे क्योंके राइफल उसकोल सी खंजर भी उसकोल सी क्योंके तेंदुए ते उसने विचकार फासला इना कट सी क्यों बंदूक दी नाली भी उसवाल ने सी कर सकता इस कोशिश ते विछ तेंदुए जाग भी सकता सी जदो उस वाल नो राइफल मोड़ दा उस दे दिल दी तड़कन तेज हो रही सी उसने दो वरी अपना हथ खंजर नो पाया जो से लकनल बदा सी उस रख्यात रहे जाएगा पर तेंदुए एक दो वरी उस दे वल चाग के फिर रखा मीट के सौंग गया तेंदुए बर गे मोटी चमड़ी वाड़े पारे रोमदर पशुनू खंजर नाल मारना सखाड़ा ने सी कोके फुर्ती बहुत हों दिया उस चीते वांग मजबूरी दिवेच ओ दिन चड़न दी उड़ी करन लगा सुवेर दी रोशनी चुस ने देख्या के तेंदुए दे जवाड़े खुन नाल लबड़े हो सन सैनक ने सोचया के पूरा पेट पार के है राजी के सुता जागेगा तां अगर पुखा नहीं होगा ओ एक मादा तेंदुए सी जणे के फीमेल जे ओ किसे पिंजरे दे विच बांद होंदा ता सैनक उसनी सुंदरता दी परशाशा कीते बिना ना रह सकदा पर ऐस समय ओ तेंदुए नू सामने वेके पैपीट सी इस तरह सापदिया अखा नालकें दे मनोखिक समोहन दे विच मजज़ जानदा उसे तरह तेंदुए नू देखके ओ भी समोहन दी वस्ता दे विच सी उसने सोचया के मरना ता है क्यों ना हैमत नाल मुकाबला कीता जावे आंत बहादरी नाल ओ तेंदुए तेंदुए ते जागन दी डीकार लगा के इस ते सुत्ते ते क्यों वार करना इने कड़ा मेरे ते वार कीता इने मेनोग वेख लया के बंदा वैठा पर ए मेरे वनों बेपरवा होके फिर सौंगी ते मैं फिर इसनों क्यों मारा जानिए देख सैनक वाली के मर्द वाली जुरत आगे हालांके खंजर नाल जा राइफल नाल वारता कर सकदा सी पर ओड़नु डार सी के किते मेरे यार नशानना सेथ देयां ए मेरे ते टैक ना करदा वे दूसरा उदेख नेतिक ता कि जदो एने मेनों वेख के एका मीट लियां ते मैस ते सुत्ते ते वार क्यों करा एक जुरत एनसान वाली सची सदाचार वाली ते ओ तेंदुवे दे जागन ते उस ते मूड नो अड़ीकन लगा सूरी दिया करना उस कोफा दे विच पहुंच दे ही मादा तेंदुवे ने अपनी अखां खो लियां उसने पंजे फलाए अंगडाई लेई उबासी लेई पल्टी मारे फिर पंजेयां ते लगे लोहुनों चट्या अपना मूँ खुरकन लगी ओ मादा तेंदुवे दे तोलना एक और तनाल करन लगा उसता होसला वदा जा रहे सी उसती खंजर ते पकड मजबूत हो रहे सी उन मादा तेंदुव उसती अख्छा पाके वेख दा रहा जे में ओ तेंदुवे नो भी समुहुत करना चौन्दा होए कोके उसने जाने हो ऐसी के जनी देर शेर बगेड दिया जया दुष्मन दिया अख्छा पाके वेखो वार नी करदा ओ फीमेल तेंदुवे उसते को लाई ते उसने बड़े प्यार नाड फिर सैनक ने प्यार नाड उस ते स्रीर ते हाथ फेर देता उस सर्तों लेकर पूँच ता को उस ती हाथ ते हाथ ते हाथ फेर के उस ती रीड दी हड़ी ता उसने अंदाज़ा भी ला लिया मादा तेंदुवे ने अपनी पूश पर चक ली उसनी अक्खान दे विच भी निमरपाव आगया जद सैनक ने तीजी वार उसनी पेट ते हाथ फेरेया ताँ ओ तेंदुवा पाल तू बिली वांग कुर कुर गरॉण लगी सैनक नू विश्वाश हो गया तेंदुवा रजजी पुजी तेंदुवा उसनी अटायक नहीं करेगी ओ ठया ते राम नाल उसको नोट के गोफादे बार नू आ गया तेंदुवे न उसनी बार जान दता ओ फीमिल तेंदुवा भी हॉली हॉली उसनी पिछे तुर पी तेंदुवा उसनी नाल अपने लत्ता नाल रगड़न लगी सैनक समझे गया के होवर प्यार चौंदी है सैनक कदे उसनी पेठते हाथ फेर दा उसनी कोखते हाथ फेर दा उसनी पूश नू पलोच दा ते उसनी अपने खरक दा फेर उसनी अपने खंजर नाल दी नोक नाल उसनी सर देविच गुदगदी भी किती ए जानना लई कि उसनी हड़ियां किनी एक मजबूत ने मादा तेंदुवा ने सर चो कया ते तो अनगे वदा दती जिमें प्यार कारन दी अजाज़त देती होवे सैनक दे मांच अचानक वे विचार आया कि ए होना मस्ती दी मुद्रा दे विच्छा है मैं क्योना इसते खंजर मारके इसता कतल कर देमा ओज़तो खंजर अबारन लगा अगरन लगा ता फिर उत तेंदुवा उस ते पैरान उचटन लगी ते उस सैनक वाल हूर बहुत निमर होगी सैनक दी आतमा जागी ते उसने खंजर मारन दा रादा ते आक दाता सैनक फिर खंजूर दे रोखनल पेठला के बया गया ते खंजूरा खान लगा ते नाल ही अपने इस मित्तर तेंदुवा दी शक्की द्यालता ते भी नजर अखन लगा मादा तेंदुवा उस थान वेख रही सी जिते ओ खंजूरा ने गिटकां सोट रहा सी होन उसनी अखान दे विच शक ओबर रहा सी कि उसने सैनक दा एक बार जैजा लेया ते फिर संदूश्ट हो के फिर उस सैनक दियां जूतियां चट्रन लगी सैनक ने सोचा कि जदो इसनों पोख लगेगी ता निरसंदे उसनों खा जाएगी एक ख्याल आँदे आँ सैनक नों कंबणी शडगी उसने तेंदूश्ट हो दे शरीएदा फिर जैजा लेना शुरू कीता आपनी जाती विच निरसंदे उसाब तो सुन्दर ते तकड़ी तेंदूआ सी तेंदूश्ट उची चार फुट लम्मी ते उसने पोँश्ट भी लगपक तेंदूश्ट लम्मी सी उसने शेर वांगू सिरवड़ा सी ते वो बाग वरगी प्यानक सी ते उसने आखां देखके नारी तब दब लेखा पेंदा सी और तदा चरने दे कोड़ दा अद्दा ख़दा मास पे आ सी जो उसने ख़दा सी तेंदूए ने कोड़ दा लगपक अद्दा हैसा खा ले आ सी ते सैनक मुड संदूश्ट हो गया उस उसनो समझ वेचा गया क्यो गुफा विच क्यों नहीं वो क्यों उसता सनमान कर रही है क्योंकि वो पूरा निडर होके उस तेंदू इना रहा सकदा क्योंकि उसको लजे खुराक पई है वो मोड़ा आया ते मादा तेंदू अपने पूंश लाउन लगी दो में खिड़न लगी सैनक ने उसता मूँ अते पंजे फड़ ले ते उसते पेठते हो हाथ फेर लगा जे में ही सैनक ने उसते पंजयां ते हाथ फेर या ता उसने सावदानी नाल अपने पैर पंजयां विच समेट ले सैनक दे हाथ अजे भी खंजर सी तेंदू दे टेड़ दे विच खंजर खोब बन दा वचार अजे भी सैनक दे दमाग दे विच सी दूसरे पासे हो इस नर्दोष जानवर नो मारन तो भी चेज़ करिया सी उस दी आत्मा ने सी आग्या दे रही कि जदो ए मेरे नाल फ्रेंडली है मैं इस दे नाल क्यों दुश्मनी नवामा उसनों लगा कि रेगस्तान देविच शायद ए उस दी हिकमत तर है उसनों देख कि सैनक नों अपनी प्रेम का जादाई उस दी प्रेम का भी बहुत इरखालू सी ते उसने अपनी प्रेम का दाना मिगनोने रख्या होया सी एस तेंदुए नों भी उसने अपनी प्रेम का दे नानल बलाणा चाया उसनों मिगनोने का के बलाणा ता उसनों देखन लग दी स सेनक सोच रहा सी कि जदों वे सौंज आएगी ता उत्हों ओ मलक डे उठके निकल जाएगा ओ बेचानी दी विच्छ तेंदुए दे सौन दी उड़ी करनेगा जयों इही ओ सुती सेनक तेजी नाल नादी वालनों तुर पया मुश्कल नाल ओ एक किलोमेटर ही तुरे होगा त उसनों तेंदुए दी खंखार वाज सुनाई देती हो कंब गया ते उसे शान उसता पैर दलदल विच पैगया ते उस दलदल विच ता सन लगगा रेगस्तानी दलदल दे विच एक वर बंदा अगर फस जावे ता निकलना मुश्कल होंदा है ओ जिनना कोशिश करदा हो न थल ले जानदा है ते उस सैनक जोर्नल चीख या उसे समय मादा तेंदुए थे पहुंच गी उसने सैनक दी कमीजदा कालर अपने दंदांच दवा लेया ते फिर ओ पिछे नों उसली ते उसनों दल दल दे विच खिच लेया फिर ओ चीख या मिगनोने यानि अपनी प्रेम का दे नाना ते उसने प्यार नाल उसनों पचका रहा ते बोले आसी फिर मिल गया पता नहीं इस दे विच पलाई है जब राई बस तू कोई मूर्खता ना कर भई अंतो अपने गुफा दे विच वापस आ गये दे लंग दे गये कदे कदे उस सैनक पैपीत हो जन दा कदे शांत रहेंदा ते उ अपना जादा समा सोनच बतीत करदा इसका अलदा भी तया राख दा कि कोई पोल्या पटके तो निकले ता ओभी उसनल चला जाए उसने अपनी कवीज नू चड़े वांग एक रोखते बन दता तांकि कदे किसे दी नजर पवेता ओई थे रोक जावे एक मनोख दी निशानी सामझ के एक दन पता नहीं के थो एक पंची आके खंजूर दे रोकते चेकन लगा सैनक ने पंची नू देखन ली मादा तेंदुए तो अपनी नजर हटाई ते उपर देख्या तेंदुए नू लगा के जमें सैनक उसनी अन देखी कर रहा ता ओ ते तेंदुए वाल प्रशंशा पूर नजरा नाड़ देख्या ते दोमाद ये नजरा मिलियां ते उना ने एक दुज्जे दा पाव समझन दी कोशिश करी जनके जानवर नो भी इर्ख है कि मेरे हुंदयां तू दूसरे पंची नू क्यों वेख रहा हैं ये रखा सोकना वाल ते सैनक ने वी एक पल गवाय बिना खंजर उस तेंदुए दी तौन दे विच वाड़ देता तेंदुए ने चीक मरी ते पल्टी खा दी ते सैनक दे देल दी तड़कन रोक गई उसने देखिया कि तेंदुए दी अक्षां विचके रना जाहन सदा पाव ने सी उस ती हालत देख के सैनक दे देल पर आया उसनों लगगा कि शायद उसने किसे मनुख दा कतल की ता ते उस तेंदुए दी मौत वाद ओव फुट फुट के रोया उसे दन उसने कमीज रुक ते लहरा हुदा वेक एक सैनक उते आया ते उसनों लगगा परंतु सैनक नों सारी जंदगी उस तेंदुए दा गम ना पुल सके तो यह एक अटेच्मेंट है हलांके एक दन पामे उसने अटाय की ता क्योंकि जानवर हो दी फितर रता है पर जदो सैनक ने उस दे पेट द ता ता जखमी हालत विच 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 वियो सैनक वाला नफरत दी नजर नालने सी वेख रही जा गुसे नालने सी वेख रही सो यह है फरांस दी कहानी सैनक ते तेंदुए दे नाल एक सैनक दी कहानी है तेंदुए दे नाल अनुरो दा बल्जाक दी कहानी है फरांस दी कहा नहीं है ते उन वाद कीता सी पजनवीर संगुराने इदे विच हुना क्योंकि एक मनुखदी ते एक जानवर्दी अटेच्चमेंट है पर दुनाच समतोल के में रह सकता उदी भी फितरत अपनी है पर अटेच्चमेंट भी है इसी तरह मनुखदा स्वाव ही है कद वैशी हो जन्दा बंदा अपने नुमार बैठ था तो इसी फ्रांसती कहानी जादा तर जानवरा अटेच्चमेंट दिया ही उन दियाने सो क्योंकि फ्रांसी सी लोग अपने पैट प्रती बहुत इश्क रख देने तुसी वेखो कि बिछे जे फ्रांसती गौवर्मेंट ने अपने करांदे वेच भी कुकड होर जानवराद पलन दी विशीष तोरते अग्या देती हुई है सो फ्रांस वाड़े वीर बेतर जान देने सो फ्रांसता कल्चर सी ते कहानी वदिया लगी सब सजनानों तानवाद ते अमीदत वह नूभी पसांद आई होएगी सो ए मनुखी मांदियां फेतर ताने सोंबरतों शनिवार स्वेरे साधे शेतो साधे आठ ते शामे साधे सत्तो साधे नो तो आदेना लाई मुलाकात हों दिये ते तुसी अपने इना प्रामनुट वाना रेड़ी ते यूटिप पेज ते सुन देव सो इस प्राम दा लेंक थन्वे सास्वात्रेट जिरो शन्वे पच बन जाते हैं मुझा आ सकते हो ये से ही नमबर 987-630-9655 ते प्राम देज को अलभी कर सकते हो